तो सर हम कहां तक पहुंच गये थे चलिए हम स्टॉक डेटर सिस्टम देख लिया था हमने और स्टॉक डेटर सिस्टम के अंदर हमने कुछ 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 किये थे कुछन 14 जो था होमवक में दिया था जो कि अल्रडी आपको मिल जाएगा अब कुछ बच्चों का डाउट आ रहा था सर कुछन्स करा दीजिए आप राइक कुछन नमबर ग्यारा एंड बारा चौदा हो चुका है ग्यारा कुछन पहले देखते हैं ठेक है चलिए कुछन आपके पास है यह हम डेटर अकाउंट अकाउंट के लिए स्पेश छोड़ते हैं बागी फॉर्मेटिंग आपने पूरा अच्छे से करना है एक्जाम में जो हमारा यह अकाउंट बनता है ना स्टॉक डेटर सिस्टम में तो आलवेज जो यह होता है किस पर होता है सर मैक्समुम टाइंग हमेशा ही क्या हमेशा ही आपने देखा होगा आई पी पर होता है ठीक है सारे डेटा फिल कर लेते हैं पहले कहता है ओनकर कंस्ट्रक्शन लिमिटेड टू परचेज टू ब्रांचेज वन एड़ जैपूर एक जैपूर में है अनदर लखनो एक लखनो में है गुट्स आर इंड़ेस ब्रांच एड़ कौस प्लस 50 परसंट यानि जो भी समान भीजा जाएगा जैसे सो और पर का समान है इसमें 50% पहले एड़ किया जाएगा तो जाके वह एक सो पचास रुपे का बेचा जाएगा that is इसको हम IP बोलेंगे ये क्या माना जाएगा हमारा IP तो cost plus 50% मतलब 100 के समान पर 50 रुपे का profit branch remit all costs cash receive head office invoice branch sorry and all expenses meet by HO from the following particular prepare the necessary एक branch stock debtor system बनाना है so the कितना profit कमा रहा है तो stock debtor system word से पता चला कि हमारा stock debtor system वाला है सबसे पहले stock लिखेंगे जो कि यहाँ पर दे रखा है opening stock लिख दे opening stock सर कितने का opening stock है 9300 यहाँ आगया और आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसके आगे कुछ नहीं लिखा होता तो जिसके आगे कुछ नहीं लिखा होता always consider करते है यह किस पे होगा IP पे होगा ठीक है इसके बाद debtor to balance bd debtor की बात करें तो debtor 6800 है debtor के बाद good sent to branch अब यहाँ पे एक शब्द है कॉस्ट और हमें इसको IP पे बनाना है तो good sent to branch अगर मैं यहाँ पे देखूँ यह हमेशा IP पे होना चाहिए लेकिन आपको यहाँ पे किस पे दे रहा है कॉस्ट पे that is आपको 34000 तो मैंने कहा यहाँ पे जितने भी items होगे वो सभी के सभी selling price पे होगा अब देखो cost का दो पंगा है समझना जैसे head office है और एक branch है head office ने क्या करा समान भीज़ दिया 100 रुपे या 1000 रुपे कीमत वाला 1000 रुपे कीमत वाला समान भीज़ा यह head office के लिए cost है यह head office के लिए क्या है cost है और head office ने बोला भीज़ जो समान भीज़ेंगे उसके उपर आपको मान लो suppose 50% का मुनाफ़ा रखना है तो जो branch है branch के पास समान भरे यह 1000 का आएगा लेकिन इसे cost price पे नहीं दिखाएगा branch इसके अंदर profit add करेगा 50% that is 500 और वो अपने पास invoice price जो इसका बनाएगा that is क्या बनेगा एक तो यह इसे बनाना पड़ेगा लेकिन अगर head office सीधा बोलते हैं के भाई हम यहीं से ही तुम्हें invoice price बना के भीज रहे है यहीं से हम क्या कर रहे हैं तुम्हें ये वाला price invoice price बना के भीज रहे हैं तब इसको further branch को कोई effort नहीं लगाना पड़ता अगर branch को बोला गया हम cost price ही बेज रहे है invoice price आपको ही बनाना है यानि इतने percent profit इसमें जुड़ेगा तो branch की जिम्मेदारी बनती है उसके अंदर profit add करके तब good send को दिखाए कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको ये थोड़ा अलग तरीके से बोले जैसे मैंने बोला कि भाई 2000 रुपे है और ये लिखा मैंने cost to branch cost to branch head office जो है वो 30% profit पे भीज रही है दोनों में फरक समझिएगा अब 2000 है head office ने बोला कि भीजा आपको cost पे 30% profit add करके बेचना है किस पे बेचना है add करके 30% cost पे तो मुझे अब सवाल का जवाब देना क्या ये जो 2000 है ये किसके लिए cost है ये 2,000 ये cost है किसके लिए branch के लिए देखो इसके लिए cost अलग होता है और इसके लिए cost अलग होता है इसके लिए IP ही cost है यानि इसके लिए समान की कीमत कितनी होगी और इसके लिए समान की कीमत कितनी होगी अगर ये कहता है कि मेरे लिए 2000 का cost है तो ये बताओ cost price पे है ये IP पे है ये IP पे ही है इसमें कुछ करने के वशक्तर लिए अब दोनों difference देखो कून क्या कह रहा है head office ने कहा कि मेरे लिए cost इतने का था और भेजा और branch कह रहा है यह मेरे लिए cost है तो मतलब इसके अंदर profit already included है तो यह examiner थोड़ा सा twist कर सकता है examiner question cost to branch वो IP है और cost to head office वो cost है इसमें profit add करना बागी ठीक है ऐसे question देखने को मिल सकते हैं तो यहां पर देखो क्या कहता है goods send to branch at cost मतलब goods भीजा गया branch को cost पे यह नहीं बोला गया कि goods जो costing है वो branch के लिए ऐसा नहीं बोला गया इसका मतलब simple सी बात है सर इसके अंदर अभी मुनाफ़ा branch को add करना होगा और कितना मुनाफ़ा एड करना होगा 50% इसका 50% निकालोगे तो that is 17,000 और जो इसको दिखाना पड़ेगा यहां पर दिखाना पड़ेगा 51,000 चीक है यहां क्या दिखाना पड़ेगा पहले यह बात समझ लोगा मैंने cost को IP में convert किया है ऐसा ही आपको किसी भी questions का अगर मुझे बोलता opening stock cost पे है तो मैं इसको भी IP में convert करके फिर लिखता क्योंकि opening stock के आगे कोई ऐसा नहीं लिखा हुआ है तो यह already IP पे माना जाएगा sales branch cash में और credit में तो भाई यह जो दोनों sales है वो दोनों ही आना है तो buy cash में sales और buy cash में कितने का sales है और credit में cash collection from debtor भाई साब यह किसका पार्ट होता है debtor का buy cash तीस अजार goods written by branch to head office तो goods written हुआ है buy goods transfer from लखनो branch to जैपूर अब यह कहनी क्या आई transfer from लखनो branch to जैपूर इसको भी समझते हैं अब हमारे पास देखा जाए हमारे पास दो branches है एक जैपूर लखनो और हम काम किसका कर रहे हैं जैपूर branch ठीक है चलिए देखते हैं क्या गहना चाहता है इसको भी ध्यान रखिएगा मान लो हमारे पास यह हमारा head office है एक मान लेते हैं लकनो एक मान लेते हैं जैपूर एक मान लेते हैं जैपूर क्या है इसके दो ब्रांच ठीक है एक head office है और उसके क्या है दो ब्रांच है अब यह दोनों branch जो है वो dependent है यह भी dependent branch है और यह भी dependent branch है और सर यह totally किस पर depend करेंगे कोई भी समान भेजना होगा और मान लेते हैं आप मुझे सिंपल सी बात बताना साउट से जैपूर दूर है और साउट से लपनो भी दूर है अगर हम इन दोनों की distance की बात करें और इनकी इनकी distance की बात करें तो बट ओवेस है इनका जो distance से यह कम है और जो यहां से यहां तक समान अगर मुझे कोई समान delivered करना हो यहां से यहां पर तो समय लगेगा ऐसा हो सकते हैं अब मान लेते हैं कि हमें जैपूर ब्रांच की accounting हम कर रहे हैं और जैपूर में कुछ ऐसा stock है जो की बिका नहीं बहुत सारा पड़ा हुआ है तो ultimately जैपूर ब्रांच क्या करेगा इसको return कर देगा भाई नहीं बिक्रा किसको return करेगा head office को लेकिन यह same stock लखनों ब्रांच को needed है लखनों ब्रांच को क्या है यह needed है तो अब यह इसको return ना करके अब head office instruction दे सकता है जैपूर को कि यार तु एक काम कर मुझे वापस मत कर तु यह सीधा समान कहां पहुचवा दे यानि यह समान यहां से transfer हो जाएगा कहा transfer हो जाएगा लखनों में अब जब इसने भेज दिया तो एक तरीके से यह क्या है जब transfer हुआ तो इसका एक तरीके से जो ब्रांच अब यह जब इसने समान भेजा तो अब बात आती है goods transit की समान भेज तो दिया लेकिन goods इस तक नहीं पहुचा अभी रस्ते में हैं मैंने भेज दिया लेकिन goods इस तक नहीं पहुचा अभी रस्ते में इसने भेज दिया तो यह यहां पर दिखा देगा that's it खतम इसका रस्ते मैं यह समझे हमारा इससे लेना देना नहीं है हम सिंपल ब्रांच अकाउंट अपना प्रिपेर कर लें समझ रहे हैं इसका सेम अपोजिट हो सकता है इसका सेम क्या हो सकता है हमारा यहां तक समझ में आ रहे हैं अपोजिट हो सकता है कभी मेरे पास भी तो आ सकता है कहीं से ठीक है न? तो अगर same opposite की बात करते हम तो मान लो एक head office है इसके दो branches है और head office है इसको मान लो branch 1 और इसको मान लिया branch 2 हम जो accounting कर रहे है that is इसकी कर रहे है इसकी इसके पास एक ऐसा stock है मान लेते हैं 5000 का और जो इसके पास unused है इसका use में भी नहीं आ रहा head office ने instruction दिया branch 1 को के भाई ये समान branch 2 को भेज दो और अब हमें accounting किसकी करनी है branch 2 की तो कहानी बदल गई पिछले वाले से अब जब वो भेजेगा हमें भेजेगा तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे हमारे पास आएगा पांसेजार का है ठीक है आईपी प्राइस पे ले लेंगे पांसेजार लेकिन अगर हम बात करते हैं ये समान इसने भेजा यहां से तो निकल गया लेकिन हमारे गोडाउं तक नहीं पहुचा गोडाउं तक नहीं मौचा तो जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक होगा यहां पर दो तरीकी की स्टॉक हो जाएंगे एक stock जो हमारे branch के अंदर है और एक stock जो आने वाला है तो यहाँ पर दो entry हो जाएगा एक closing stock हो जाएगा एक word यूज होगा goods in transit transit का मतलब यह समान जो है यह रस्ते में अभी आने वाले question में दिखेगा मैं पहले ही बता रहा हो तो अब देखो पिछले वाले में भी goods in transit था लेकिन यहाँ पे हमारा goods in transit से लेने वाला देना नहीं है क्योंकि हमने भेज आए तुम्हारे लिए transaction है हम अपने में थोड़ी न क करेंगे लेकिन जब हमारे पास कहीं से आ रहा होगा तो goods in transit का इंपॉर्टेंस रोल होगा और इस पर भी loading निकलेगा आपका ठीक है इस पर भी आपका loading निकलना है चलिए अब सर यहां पर सेम अब बैक टूदा कोशन पर आ जाते हैं कोशन क्या कह रहा था के सर गुट्स ट्रांसफर फ्रम लखनो ब्रांश टू जैपूर अब आपको देखने आपके पास आ रहा है आप भेज रहे हो तो यह जैपूर ब्रांश है हम accounting किसकी कर रहे हैं जै जैपूर से कहां पर गुट्स आया यह देखना होगा भाई लखनो जो है वो जैपूर को भेज रहा है या नि हमारे पास आ रहा है यह समान ठीक है अब या तो यह आ गया या तो नहीं आया अगर यह हमारे पास आ चुका है तो हम गुट्स तो इधर लिखी लेंगे अगर रस्ते में होगा तो ट्रांजिट के नाम से दिखा देंगा और ट्रांजिट वर्ड इस्तमाल करेगा इस कुश्चन में है नहीं बागी करेगा तो गुट्स ट्रांसफर फ्रॉम लखनो ब्रांच टू जैपूर तो हमारे पास आगया तो किदर लिखे टू में बाई में बता हूं तू में है क्योंकि हमारे पास समाना रहा है यह लिखेंगे गुट्स कितने का पंदरा सो क्या यह आइपी पे होगा जब कुछ नहीं बोले जाए तो आइपी पे होगा इस पर लोडिंग निकाले कि ठीक है सौटेज सौटेज तो बाई में आता है हमारा बाई सौटेज कितने इसके बाद अच्छा सौटेज ऑफ स्टॉक इट बाँंच और सौटेज अव स्टॉक अब भी ब्रांच के बारे में आपको यह सौटेज दे रहा है और इसके बारे में नहीं दे रहा तो यह एक सॉटेज है एक सॉटेज के बारे में जानकरी नहीं है तो मालो यह हमारा है ही नहीं नोट दोगे और एक जो ब्रांश के बारे में specific कह रहा है तो वह वाला ले लेंगे यानि हम यहाँ पर सिर्फ क्या लेंगे डिस्काउंट कस्टमर को भी जाएगा तो ट्रेडिंग और पी एंडल में भी जाएगा डिस्काउंट कितने का है इसका क्या करना है और कोई जानकारी तो बची नहीं है अब हमें स्रिफ और स्रिफ क्या करना है क्लोजिंग का प्रोसेस लोडिंग निकाल लेते हैं अब क्लोजिंग स्टॉक दे नहीं रखा तो यहां से हमारा निकलेगा क्लोजिंग स्टॉक जो बैलेंसिंग फिगर आएगा यह एट हंड़्ड आगे यह भी दर आजाएगा ठीक है अब 4,140 अब लोडिंग निकाल लेते हैं अब कॉस्ट पे अगर आपका 50% है तो 33 1 by 3 सेल्स पे हो जाता है अगर आप परसंटेज को देखोगे ठीक है ना कॉस्ट पे 50% है तो सेल्स पे कितना हो जाएगा 1 by 3 अब इसको 1 by 3 हम कई बच्चों को नहीं समझ में आ रहा हो तो सिंपल सा आप यही फॉर्मला अपलाई करें सेल्स इस इकल जु को स्ब्लस प्लस ठीक है दूसरा मैंने एक परसंटेज निकालने को भी बताया था सबसे पहले आपने रखना है कॉस्ट और फिर क्या रखना है प्राफिट और फिर क्या रखना है ऑप को गीवन क्या है सेल्स को नहीं कीवन उसको समानš लिग जीए cost नहीं गीवन 100 मान लिया profit किसके उपर है हमारा cost के उपर कितने percent profit है हमारा 50% तो आप जब इसको नीचे करके लिए जाएंगे तो sell price जो होगा equal to कितने हो जाएगा 150 हो जाएगा तो यानि आप into में 50 और divide by 150 कर सकते हैं क्योंकि profit का हिस्सा कितने 50 और 50 divided by 150 करेंगे तो 1 by 3 ही आएगा आपका ठीक है तो सर पहले का इसका loading निकाल लेते हैं टू वाले का इधर बाई में चला जाएगा बाई opening stock का बताईए क्या आया 31,100 और बाई इसका आप निकालोगे किसका stock reserve मैंने यहाँ पर word गलत लिख दिया है stock reserve आना जी sr लिख रहा हूँ ठीक है मैं और opening stock पर चलो इसको stock reserve भी लिख देते हैं यह goods cent पर कितने आगे अब एक branch और भी आए हमारे पास बाई यह जो goods transfer है stock reserve किस पर goods transfer कितने आगे ठीक है इसके बाद आजाव सर two side में two side में stock reserve किसके उपर आएगा सर closing पर closing बताव कितना आ रहा है तीन करके कट जाएगा वैसे proper point पर तो आएगा नहीं इसके बाद आएगा two stock reserve और यह निकलेगा goods return पर 400 अब shortage पर निकलेगा two stock reserve shortage पर कि इतने आगे एक सो लेकिन shortage को abnormal loss मानते हैं तो remaining कि कि इतने आगे 300 आप closing का बता दो कितना है बस यह रह गया हूं कि निकाला है कैसे निकालेंगे simple अब इक यह कृघ्चों इससरा कहां से आया कुछ पूछ रहा था मुझसे गाई कि शीट चेंज करनी होगी यह मुझे हो कि पीस शेसो तेरो स्वासी चाहर सो जीपी आगया अठारा शेसो सत्तर और बाई साइड में आ जाएगा हमारा जीपी हारा शेसो सत्तर माइनस दो सो माइनस चोबन सो यह आगया हमारा बारा साइसो सत्तर कि यहां से निकल जाएगा बैलेंस सीडी हलाकि डेटर अकाउंट बोला नहीं है कि और यहां क्रेडिट सेल्स भी तो आएगा कि कहाएगा कि कहां पर कि हां वो लिख रहा हूं मैं अभी इसींट्रीट थाउजेंड निहिएंवी हरे रहे जाए है अच्छा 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 अया थिस्टीट हांड थर्टीवन रिफटन अंडर कि अग्ए और वाई बैलेंस अ यह लीजिवा लिए टीक है यह था हमारा कुश्यन नुमबर च्या झाल झाल